मैंने पिछले कल सरकार की तरफ से रेस्लर्स को नियोता दिया था बादचीत के लिए बहुत अच्छे वातावरण में सकारात्मक बादचीत बहुत समवेदनशीर मुद्दे पर हुई है और लगबग 6 गेंटे 40 बैठक में जिन मुद्दों पर चर्चा हुई उसमें जो आरोप लगाए गए हैं उन आरोपों की जांच पूरी करके 15 जून तक चारशिट दायर की जाए और रेस्लिंग फेडरेशन आफ इंडिया का चुनाव 30 जून तक किया जाए इंटर्नल कंप्लेंट कमेटी रेस्लिंग फेडरेशन की बनाई जाए और उसकी अध्यक्षता कोई महिला करे जब तक रेस्लिंग फेडरेशन आफ इंडिया के चुनाव नहीं होते तब तक आई यूए की अधॉक कमेटी पर दो कोचिस का नाम प्रस्तावित किया गया है उसका तो कि टेक्निकल टेक्निकल भी उसमें दिखते हैं बहुत आती इसलिए के सुझाव दिये गये कि दो कोचिस को उसके ओपर रखा जाए उसका मेटी में और जब रेस्लिंग फेडरेशन आफ इंडिया के चुनाव हो एक अच्छी फेडरेशन के रूप में चले अच्छे पदाधिकारी उसके चुनके आए उसके लिए खिलाडियों से राईशुम कि अच्छी निवर्तमान अध्यक्ष ब्रिजबोशन सिंग जनकी तीन टर्म पूरी हुई है वो और उनसे संबंदित लोग उसमें चुनकर ना आए इस तरह कि उनकी मांग थी जो महिला खिलाडियों को या बाकी खिलाडियों अवश्यक्ता और नुसार शेक्यूरिटी उनको मिले जिन खिलाडियों के या अखाड़ों के अकेडमीस के अकोचिस के खिलाफ मुकदमे हैं उन मुकदमों को वापिस लेने की मांग की है ताकि उस पर कोई कानून या पुलिस की कारवाई ना की जा सके और खिलाडियों ने कहा है कि वो चाहते हैं कि 15 जून तक चारशीट दायर हो और वो भी अपना कोई भी इस पर परदर्शन या उनसे जुड़े हुए कोई भी संगटन जो उनके समर्थक है वो भी कोई परदर्शन नहीं करेंगे और उन सब को भी इस बादचित से अवगत कराएंगे उन सब को अपनी जाके बादचित दिवर रखेंगे इससरी बाते ही हमारी आमसहमती से हुई हैं। उनके सुझाव थे कि ये करना चाहिए। बागें भी सुझाव भी आप इसको किसी रूप में लेना चाहें। और सरकार ने बड़े खुले मन के साथ सबी विश्यों पर पहले भी और अब भी घंबीरता से बातचीत भी की है और इन बातों पर क्योंकि अभी सभी प्लेयर्स ने भी और कोचिस भी जो आई थे और उनके साथ जो बाकी सदस्य आया थे उन्होंने बहुत पॉजिटीव बा बात को रखेंगे जब तक कि अभी दिमाने वह आपके एक्सेप्ट कर लिए से 15 जून तक चारशिट दार्ज करने की बात कहीं है करेंगे